हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे general characters of bacteria. Bacteria जो होते हैं वो कैसे होते हैं? माइक्रोस्कोपिक होते हैं, यूनिसेल्यूलर है, साथ ही में जो उनकी सेल वॉल जो होती है वो कैसी होती है? रिजिड होती है। यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है, इट मीन्स क्या होता है कि वो सिंगल सेल से बने होते हैं। Bacteria जो है वो कैसे हैं? स्मॉलेस्ट है, मोस्ट प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म है, जिन्हें हम माइक्रोस्कोप के अंडर ही हम देख सकते हैं, ठीक है। नेकेड आइज से हम उन्हें नहीं देख सकते हैं। बैक्टीरियल सेल्स जो है वो कैसी है? प्रोकैरियोटिक है। प्रोकैरियोटिक है, इट मीन्स क्या होगा कि उसमें ट्रू न्यूक्लियस जो होता है वो कैसे होगा? अब्सेंट होगा। न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो होगी वो कैसी होगी? अब्सेंट होगी। साथ ही में जो माइटोकॉन्ड्रिया है, सेल ऑर्गेनेल्स जो होते हैं वो कैसे होंगे? माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, साथ वैसे ही गोल्गी बॉडीज है वो कैसे होंगे? अब्सेंट्स होंगे, ठीक है। इसमें सिर्फ क्या प्रेजेंट होता है? राइबोसोम, ठीक है। सेवेंटी एस राइबोसोम जो होता है वो यहाँ पर प्रेजेंट होगा। Bacteria जो होते हैं, जिन bacteria में क्लोरोफिल प्रेजेंट होगा उन bacteria को हम फोटोसिंथेटिक bacteria कहते हैं। फोटोसिंथेटिक bacteria इट मीन्स क्या होगा कि उनका मोड ऑफ न्यूट्रिशन कैसा होगा? ऑटोट्रॉपिक होगा, वो खुद का खाना खुद बना लेंगे। लेकिन जिन bacteria में क्लोरोफिल जो है वो लेस अमाउंट में प्रेजेंट या अब्सेंट होता है वो कैसे होंगे? सेप्रोफाइटिक और पैरासाइटिक नेचर के होंगे। इट मीन्स क्या होगा कि सेप्रोफाइटिक मीन्स क्या है कि जो कि अपना जो bacteria जो होते हैं वो डेड डिकिंग ऑर्गेनिज्म पर ग्रो करते हैं उन्हें हम सेप्रोफाइटिक bacteria कहते हैं, और जो लिविंग ऑर्गेनिज्म पर ग्रो करते हैं उन्हें हम क्या कहेंगे? पैरासाइटिक, ठीक है। जिन bacteria को जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन चाहिए उन्हें हम एरोबिक bacteria कहते हैं, और जिन्हें जिंदा रहने के लिए, जिन bacteria को जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है उन्हें हम अनएरोबिक bacteria कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है जो bacteria जो होते हैं उनके वो अलग-अलग टाइप के होते हैं, जैसे कि उनका शेप भी अलग होता है, जो कि जो स्फेरिकल bacteria है, रॉड शेप bacteria होते हैं, स्पाइरल शेप्ड होते हैं, ठीक है। अब जो रॉड शेप है उन्हें हम बैसिलाई कहते हैं, जो स्फेरिकल होते हैं उन्हें हम कोकाई कहते हैं। जिस तरह से हम एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट कर पाते हैं उसी तरह से bacteria जो होते हैं वो भी मूवमेंट कर लेते हैं with the help of flagella, ठीक है। ये क्या है? फ्लैजिला है। फ्लैजिला की हेल्प से bacteria जो होता है वो एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट कर लेते हैं, ठीक है। Bacteria के अंदर अगर फ्लैजिला प्रेजेंट है तो वो कैसे होंगे? मोटाइल bacteria होंगे, और जिनके अंदर फ्लैजिला अब्सेंट होगा, ओके, फ्लैजिला अब्सेंट होगा उसे हम कैसा bacteria कहेंगे? नॉन मोटाइल bacteria कहेंगे। अब देखते हैं कि bacteria में जो रिप्रोडक्शन होते हैं वो दो टाइप्स का होता है, एक होता है सेक्सुअल और एक होता है असेक्सुअल मेथड, ठीक है। तो जो फिजन है ये कैसी है? कॉमन मेथड होती है। इसमें क्या होता है कि जो पेरेंटल सेल होती है, यस, ये पेरेंटल सेल से दो डॉटर सेल्स जो है वो बनेंगे, ठीक है। कितनी? दो डॉटर सेल्स बनती हैं, ठीक है। इसे हम कहते हैं बाइनरी फिजन, जो कि असेक्सुअल मेथड है रिप्रोडक्शन की। ओके, ये थे कैरेक्टर्स ऑफ bacteria, ठीक है। वीडियो अगर अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.